नमस्कार दोस्तों, आप सभी का UPSTUDY के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में स्वागत है। आज ही क्लास का हमारा टॉपिक होने वाला है बाजरे की खेती। तो बाजरे की खेती से संबंधित जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं उनके बारे में डिस्कशन करने वाले हैं और जो अधिकतर क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा चुके हैं और पूछे जा सकते हैं और उनके इर्द गिर्द जो क्वेश्चन बनते हैं उनके बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। तो आज ही क्लास हर एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इम्पोर्टेंट क्लास क्लास होने वाली है, चाहे जेट हो चाहे एजी सुपरवाइजर हो, सभी के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट क्लास होने वाली है आज ही क्लास। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए आज की क्लास शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्न में से बाजरे का कुल है लेग्यूमिनेसी, मालवेसी, ग्रेमिनी या फिर कुकुरबिटेसी। तो जो बाजरा होता है, बाजरे के कुल, बाजरे का कुल क्या होता है? बाजरे के कुल की बात करें तो ग्रेमिनी कुल है। राइट आंसर होगा सी। बाजरे का कुल क्या है? ग्रेमिनी कुल है। गुणसूत्रों की संख्या की बात करें बाजरे में तो गुणसूत्रों की संख्या पाई जाती है चौदह। और उत्पत्ति स्थल की बात करें, उत्पत्ति स्थल की बात करें तो बाजरे का उत्पत्ति स्थल अफ्रीका देश को माना जाता है। तो बाजरे का कुल क्या है? बाजरे का कुल ग्रेमिनी है। इसमें टू वन बराबर गुणसूत्रों की संख्या कितनी पाई जाती है? तो गुणसूत्रों की संख्या चौदह पाई जाती है। बाजरे का उत्पत्ति स्थल कहाँ है? अफ्रीका देश बाजरे का उत्पत्ति स्थल माना जाता है। अब बात करते हैं बाजरे के बॉटनिकल नेम के बारे में। तो बाजरे का बॉटनिकल नेम क्या है? बाजरे का बॉटनिकल नेम है पेनिसिटम ग्लूकम। पेनिसिटम पेनिसिटम ग्लूकम। बाजरे का बॉटनिकल नेम क्या है? पेनिसिटम ग्लूकम बाजरे का बॉटनिकल नेम है। यदि बाजरे की उत्पत्ति स्थल की बात करें तो उत्पत्ति स्थल अफ्रीका है। टू एन बराबर गुणसूत्रों की संख्या चौदह पाई जाती है बाजरे की फसल में। अब बात करते हैं बाजरे में परागण की। तो बाजरे की फसल पर परागित फसल है।
पर परागित पर परागित फसल है और या प्रोटोगाइनी यानी कि प्रोटोगाइनी फसल है, प्रोटोगाइनी फसल है। क्वेश्चन बन सकता है बाजरे की फसल है प्रोटोगाइनी, एंड्रोगाइनी दोनों या फिर कोई नहीं, तो राइट आंसर होगा प्रोटोगाइनी। बाजरे की मुख्यतः फसल क्या है? प्रोटोगाइनी फसल है। बाजरे में जो जीन पाई जाती है, बाजरे में जो टिप ट्वेंटी थ्री ए जीन पाई जाती है वो हाइब्रिड बाजरा उत्पादन के लिए पाई जाती है। तो हाइब्रिड बाजरा उत्पादन के लिए कौन सी जीन उत्तरदायी होती है? टिप ट्वेंटी थ्री ए जीन बहुत ही इंपॉर्टेंट जीन होती है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से गरीब के भोजन के नाम से जाने जाने वाला अनाज कौन सा है? गेहूं, जौ, बाजरा या फिर ज्वार। तो जो गरीब का भोजन कहलाता है, गरीब का भोजन, गरीब का भोजन कहलाता है बाजरा। तो राइट आंसर होगा सी, गरीब का भोजन बाजरा कहलाता है। बाजरे की अगर बीज की बात करें तो बाजरे का बीज क्या कहलाता है? तो बाजरे का बीज केरियोप्सिस कहलाता है। बाजरे का बीज केरियोप्सिस कहलाता है। गरीब आदमी का भोजन क्या है? बाजरा है। और बाजरे का जो बीज होता है वो केरियोप्सिस कहलाता है। बाजरे का बोटनिकल नेम क्या है? पेनिसिटम ग्लूकम। कुल ग्रेमिनी है। बाजरे का कुल क्या है? ग्रेमिनी है। टू वन बराबर गुणसूत्रों की संख्या चौदह पाई जाती है। और उत्पत्ति क्या है? अफ्रीका देश उत्पत्ति स्थल माना गया है बाजरे का। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से बाजरे का बीज क्या कहलाता है? केरियोप्सिस, ओरोजेनिन, दोनों या फिर नोरेंटेन। तो जो बाजरे का बीज कहलाता है वो कहलाता है केरियोप्सिस। ए राइट आंसर होगा। ओरोजेनिन की बात करें तो ओरोजेनिन जो धान होता है, क्या कौन सी फसल? ओरोजेनिन धान में प्रोटीन का प्रकार है, यानी जो धान में प्रोटीन पाई जाती है वो ओरोजेनिन प्रोटीन पाई जाती है। और जो नोरेंटेन टेन है वो गेहूं में बौनेपन के लिए उत्तरदायी जीन, गेहूं में बौनेपन के लिए, गेहूं में बौनेपन के लिए उत्तरदायी जीन मानी जाती है। तो राइट आंसर होगा ए। बाजरे में, बाजरे का जो बीज कहलाता है वो क्या कहलाता है? कैरियोप्सिस कहलाता है। बाजरे का बीज क्या कहलाता है? कैरियोप्सिस। ओरोजेनिन की बात करें तो ओरोजेनिन धान में पाई जाने वाली प्रोटीन है, जबकि नोरेनटेन गेहूं में बौनेपन के लिए उत्तरदायी जीन मानी गई है। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में। अगला क्वेश्चन है, बाजरे के दानों में वसा की मात्रा कितनी पाई जाती है? पाँच परसेंट, अस्सी परसेंट, सड़सठ परसेंट या फिर ग्यारह परसेंट। तो जो खाद्यान्न फसलों में सर्वाधिक मात्रा में वसा पाई जाती है वो पाई जाती है बाजरे की फसल में, और वो कितनी? पाँच प्रतिशत वसा पाई जाती है। तो ए राइट आंसर होगा। क्वेश्चन बन सकता है, खाद्यान्न फसलों में सर्वाधिक वसा की मात्रा कौन सी फसल में पाई जाती है? तो राइट आंसर होगा बाजरा। क्वेश्चन बन सकता है, निम्न में से बाजरे की फसल में वसा प्रतिशत पाई जाती है, तो पाँच प्रतिशत इसका राइट आंसर होने वाला है। अब बात करते हैं बाजरे में प्रोटीन की मात्रा के बारे में। तो जो बाजरे में प्रोटीन पाई जाती है वो पाई जाती है ग्यारह पॉइंट पाँच प्रतिशत प्रोटीन की मात्रा पाई जाती है, जबकि कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट की बात करें तो कार्बोहाइड्रेट सड़सठ प्रतिशत पाया जाता है। एक बार प्रॉपर तरीके से देख लेते हैं, बाजरे में वसा कितनी पाई जाती है? पाँच प्रतिशत पाई जाती है। बाजरे की फसल में प्रोटीन कितनी पाई जाती है? ग्यारह प्रतिशत प्रोटीन पाई जाती है। कार्बोहाइड्रेट कितना पाया जाता है? कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है सड़सठ प्रतिशत। कितना? सड़सठ प्रतिशत कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। जबकि फास्फोरस की बात करें तो फास्फोरस की मात्रा अस्सी प्रतिशत पाई जाती है बाजरे की फसल में। तो सर, खाद्यान्न फसलों में सर्वाधिक वसा, सर्वाधिक वसा बाजरे की फसल में पाई जाती है और पाई जाती है पाँच प्रतिशत। प्रोटीन की मात्रा की बात करें बाजरे की फसल में तो बाजरे की फसल में प्रोटीन की मात्रा ग्यारह प्रतिशत पाई जाती है, जबकि कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है वो पाया जाता है सड़सठ प्रतिशत, और जो फास्फोरस पाया जाता है बाजरे की फसल में तो वो अस्सी प्रतिशत पाया जाता है। तो इसमें लगभग लगभग सभी पोषक तत्व संपूर्ण संतुलित मात्रा में पाए जाते हैं, इसीलिए इसे गरीब आदमी का भोजन कहा जाता है, गरीब आदमी का भोजन कहलाता है।
अगला क्वेश्चन है, भारत में बाजरा उत्पादन में प्रथम स्थान किस राज्य का है? राजस्थान, गंगानगर, बीकानेर या फिर मध्य प्रदेश। तो बाजरा उत्पादन में यदि राजस्थान में प्रथम स्थान की बात करें तो बाजरा उत्पादन में प्रथम स्थान राजस्थान का माना गया है भारत में। तो ए राइट आंसर होगा राजस्थान। बाजरा उत्पादन में प्रथम स्थान किस राज्य का है? राजस्थान का माना गया है। बाजरा ज्वार से भी अधिक जो बाजरा की फसल होती है, बाजरे की फसल ज्वार से भी अधिक सूखा सहनशील फसल मानी गई है। अब बात करते हैं बाजरे के उत्पादन के बारे में। तो विश्व में बात करें तो विश्व में सर्वाधिक उत्पादन किस कहाँ पर होता है बाजरे का? भारत में होता है विश्व में सर्वाधिक उत्पादन। यदि भारत की बात करें तो भारत में सर्वाधिक उत्पादन राजस्थान में होता है। और राजस्थान की बात करें तो राजस्थान में बाजरे का सर्वाधिक उत्पादन होता है अलवर और जयपुर में। अलवर तो क्षेत्रफल में सर्वाधिक उत्पादन है, जबकि उत्पादन की बात करें उत्पादन में जयपुर जिला अग्रणी जिला माना गया है। तो विश्व में सर्वाधिक उत्पादन बाजरे का कहाँ पर होता है? भारत में होता है। भारत में बाजरे का सर्वाधिक उत्पादन राजस्थान में होता है और राजस्थान में क्षेत्रफल में तो अलवर जिला अग्रणी जिला माना गया है, जबकि उत्पादन की दृष्टि से जयपुर जिला अग्रणी जिला माना गया है। अब बात करते हैं बाजरे की जो जल मांग होती है, बाजरे की फसल के लिए जल मांग। तो बाजरे की जल मांग होती है वो होती है 250 से 300 एम एम। बाजरे की फसल के लिए जल मांग 250 से 350 एम एम मानी गई है। अब बाजरे की फसल के लिए तापमान की बात करें तो उपयुक्त वृद्धि के लिए तापमान माना जाता है 25 से 30 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान उपयुक्त तापमान माना गया है। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में। निम्न में से बाजरे की रोपाई हेतु बीज दर कितनी रखी जाती है? दो के जी पर हेक्टेयर, चार के जी पर हेक्टेयर, दोनों या फिर पाँच के जी प्रति हेक्टेयर। तो जो बाजरे की ये रोपाई हेतु रोपाई हेतु बीज दर रखी जाती है वो रखी जाती है दो के जी प्रति हेक्टेयर। तो ए राइट आंसर होगा, यानी कि इसकी नर्सरी तैयार करके बाजरे की रोपाई की जाती है तो दो के जी पर हेक्टेयर के हिसाब से बीज दर लगती है। तो ए राइट आंसर होगा। एक बार बीज दर के बारे में प्रॉपर तरीके से देखते हैं। यदि सीधी बुआई की जा रही है बाजरे की, सीधी बुआई हेतु की जा रही है तो बीज दर रखी जाती है चार से पाँच के जी पर हेक्टेयर। यदि सीधी बुआई की जा रही है बाजरे की तो चार से पाँच के जी पर हेक्टेयर के हिसाब से बीज दर रखी जाती है। और यदि रोपाई की जा रही है, यानी नर्सरी में पौध तैयार करके रोपाई की जा रही है, तो दो के जी प्रति हेक्टेयर के हिसाब से बीज दर लगती है। अब बात करते हैं पौधों की संख्या के बारे में। तो एक हेक्टेयर में बाजरे के पौधों की संख्या होती है वो होती है एक लाख छियासठ हजार प्रति हेक्टेयर। एक लाख छियासठ हजार प्रति हेक्टेयर पौधों की संख्या लगाई जाती है बाजरे की खेती के लिए। तो बाजरे की सीधी बुआई के लिए उपयुक्त बीज दर कितनी रखी जाती है? तो वो रखी जाती है चार से पाँच के जी प्रति हेक्टेयर। यदि बाजरे की रोपाई की जा रही है तो रोपाई हेतु दो के जी प्रति हेक्टेयर के हिसाब से बीज दर रखी जाती है नर्सरी तैयार करने के लिए। अब बात करते हैं बाजरे की एक हेक्टेयर में कि लगभग कितने पौधे लगने चाहिए, तो एक हेक्टेयर में एक लाख छियासठ हजार पौधे माने जाते हैं। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से बाजरे की प्रथम हाइब्रिड किस्म कौन सी है? Dolma, H B first, H B सड़सठ या डब्ल्यू सी सी पिचहत्तर। तो बाजरे की जो अब हम बात करने वाले हैं बाजरे की बीज दर के बारे में। तो जो बाजरे की सीधी बुआई है तो बीज दर रखी जाती है वो रखी जाती है चार से पाँच के जी प्रति हेक्टेयर। जबकि यदि बाजरे की रोपाई की जाती है नर्सरी तैयार करके, तो नर्सरी तैयार करने हेतु जो बीज दर रखी जाती है वो रखी जाती है दो के जी प्रति हेक्टेयर। यदि एक हेक्टेयर में पौधों की संख्या की बात करें तो बाजरे की खेती हेतु एक हेक्टेयर में पौधों की संख्या रखी जाती है एक लाख छियासठ हजार। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से बाजरे की प्रथम हाइब्रिड किस्म कौन सी है? तो प्रथम हाइब्रिड किस्म कौन सी है? Dolma, H B first, H B सड़सठ या फिर डब्ल्यू सी सी। तो जो बाजरे की प्रथम हाइब्रिड किस्म है वो है H B first. H B first बाजरे की प्रथम हाइब्रिड किस्म मानी जाती है। Sorry, H B, H B first, H B first बाजरे की हाइब्रिड किस्म है। राइट आंसर होगा बी, इसका राइट आंसर होने वाला है। अब बात करते हैं बाजरे की उन्नत किस्मों के बारे में। उन्नत किस्में, बाजरे की उन्नत किस्में, तो बाजरे की उन्नत किस्म है एक तो पूसा मोती, एक है एच बी फर्स्ट, एक है H H B, H H B सड़सठ, R H B, R H B तीस, डब्ल्यू सी सी पिचहत्तर, एम एच गुणियासी, बी जे एक सौ चार, H S first, राज एक सौ इकहत्तर, एक है पी एच बी टेन और एक है पूसा सफ़ेद, पूसा सफ़ेद। तो ये बाजरे की उन्नत किस्में हैं। कौन कौन सी है? एक तो है बाजरे की उन्नत किस्म पूसा मोती, पूसा मोती, एच बी फर्स्ट प्रथम हाइब्रिड बाजरे की उन्नत किस्म, एच एच बी सड़सठ, आर एच बी तीस, डब्ल्यू सी सी पिचहत्तर, M H one seven nine, B J एक सौ चार, एच एस फर्स्ट, आर राज एक हजार सॉरी एक सौ इकहत्तर और पी एच टेन और पूसा सफ़ेद बाजरे की उन्नत किस्में मानी जाती है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से बाजरे का अर्ध जड़ परजीवी खरपतवार कौन सा है? गोखरू, मोथा, चौलाई या फिर रूखड़ी। तो जो बाजरे का अर्ध जड़ परजीवी खरपतवार है वो माना जाता है कौन सा? रूखड़ी, जिसे क्या कहते हैं? रूखड़ी बाजरे का अर्ध परजीवी खरपतवार माना गया है, जिसे स्ट्राइगा, स्ट्राइगा भी कहा जाता है, यानी कि स्ट्राइगा कहा कहा जाता है। तो बाजरे का अर्ध परजीवी खरपतवार कौन सा है? रूखड़ी बाजरे का अर्ध परजीवी खरपतवार है। इसके नियंत्रण की बात करें तो नियंत्रण हेतु टू फोर डी का स्प्रे किया जाता है 500 ग्राम पर हेक्टेयर बुआई के 15 दिन बाद, बुआई के 15 दिन बाद इसका स्प्रे किया जाता है। तो राइट आंसर होगा डी। अब बात करते हैं बाजरे में यदि खरपतवार की बात करें तो खरपतवार नियंत्रण हेतु साधारण जो शाकनाशी काम में ली जाती है वो ली जाती है एट्राजीन। एट्राजीन कौन सी? एट्राजीन शाकनाशी काम में ली जाती है वन के जी पर हेक्टेयर के हिसाब से। लेकिन यदि अर्ध परजीवी रूखड़ी के नियंत्रण की बात करें तो रूखड़ी के लिए वो फसल में काम में लिया जाता है, वो लिया जाता है टू फोर डी का स्प्रे किया जाता है बुआई के पंद्रह दिन बाद, और एट्राजीन का स्प्रे किया जाता है वो जैसे जंगली चौलाई, बरू इत्यादि के नियंत्रण के लिए। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से बाजरे का जोगिया रोग कहलाता है? अरगट, हरितबाली, कंड या फिर काग्या। तो जो बाजरे का जोगिया रोग कहलाता है। वो को, कौन से रोग को बाजरे का जोगिया रोग कहा जाता है? जो हरित बाली रोग होता है उसे बाजरे का जोगिया रोग कहा जाता है। तो बी राइट आंसर होगा। यह कवक जनित रोग है। यदि कवक की बात करें, स्केलोरा, स्केलोरा स्पोरा ग्रेमिनिकोला, ग्रेमिनी कोला नामक कवक से फैलता है। यानी कौन से बाजरे का हरित बाली रोग कवक जनित है। और कवक के नाम की बात करें तो कवक स्क्लेरोस्पोरा ग्रेमिनी कोला इसका राइट आंसर होने वाला है। हरित बाली रोग, हरित बाली रोग है ये मर्दा व बीज दोनों से फैलता है। मर्दा व बीज दोनों से फैलने वाला बीज है। ये अधिक आर्द्र, अधिक आर्द्र क्षेत्रों में अधिक फैलता है, अधिक आर्द्र क्षेत्रों में फैलता है। इसमें जो बीज के दाने होते हैं वो पत्ती नुमा संरचना ग्रहण कर लेते हैं, पत्ती नुमा संरचना ग्रहण कर लेते हैं। बाजरे के बीज पत्ती नुमा संरचना ग्रहण कर लेते हैं, तो ये जिससे बीज खराब हो जाते हैं और जो बीज होते हैं वो पत्तियों में रूप बदल लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से बाजरे का कवक जनित रोग कौन सा है? हरित बाली, अरगट, दोनों या फिर कोई नहीं। तो जो बाजरे का कवक जनित रोग की बात करें तो हरित बाली भी कवक जनित हो, अरगट दोनों ही बाजरे के कवक जनित रोग है, तो सी राइट आंसर होगा। अरगट रोग और जो हरित बाली रोग है दोनों ही बाजरे के कवक जनित रोग है, तो सी राइट आंसर होने वाला है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से बाजरे का मर्दा द्वारा फैलने वाला रोग कौन सा है? कंड, अरगट, हरित बाली या फिर चिपका। तो जो बाजरे का मर्दा द्वारा, केवल मर्दा द्वारा फैल रोग फैलता है वो है कंड रोग, कंड या काग्या। तो ए राइट आंसर होगा कंड या काग्या। ये रोग बाजरे का मर्दा द्वारा फैलने वाला रोग है, इसलिए इस रोग को मर्दोड़ रोग भी कहा जाता है। बाजरे का मर्दोड़ रोग किसे कहा जाता है? कंड रोग को कहा जाता है। इसके नियंत्रण हेतु, यदि इसका नियंत्रण करना है तो नियंत्रण हेतु फसल चक्र अपनाना चाहिए। एक तो फसल चक्कर अपनाना चाहिए, और यदि फसल चक्कर नहीं अपनाते हैं तो वीटावैक्स का स्प्रे किया जाता है।
वीटावैक्स का स्प्रे किया जाता है। यदि कंड प्रतिरोधी किस्म की बात करें तो कंड प्रतिरोधी किस्म है बाजरे की पूसा मोती किस्म कंड पर रोग प्रतिरोधी किस्म मानी जाती है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से बाजरे की संकर किस्मों से प्रति हेक्टेयर उपज कितनी प्राप्त होती है? 18 से 20 क्विंटल, 6 से 7 क्विंटल, 30 से 40 क्विंटल या फिर 2 से 3 क्विंटल। तो जो बाजरे की संकर किस्मों से उपज प्राप्त होती है वो होती है 18 से 20 क्विंटल प्रति हेक्टेयर। तो ए राइट आंसर होने वाला है 18 से 20 क्विंटल पर हेक्टेयर। लेकिन यदि असिंचित क्षेत्रों की बात करें तो असिंचित क्षेत्रों में उपज प्राप्त होती है वो प्राप्त होती है छः से सात क्विंटल पर हेक्टेयर। एक बार बाजरे का पुनः से रिवाइज कर लेते हैं कि क्या क्या है। तो सबसे पहले बात करते हैं बाजरे का बॉटनिकल नेम। तो बाजरे का बॉटनिकल नेम है Pennisetum, Pennisetum glaucum. Main main topic है, उनके बारे में बात कर लेते हैं। अब बात करते हैं कुल के बारे में। तो बाजरे का कुल क्या है? बाजरे का कुल है ग्रेमिनी। गुणसूत्रों की संख्या कितनी पाई जाती है? चौदह पाई जाती है। उत्पत्ति स्थल क्या है बाजरे का? तो उत्पत्ति स्थल है बाजरे का अफ्रीका देश। बाजरे का बीज क्या कहलाता है? बाजरे का बीज होता है वो केरियोप्सिस कहलाता है। बाजरे का बीज केरियोप्सिस कहलाता है। तो क्वेश्चन बन सकता है बाजरे का बॉटनिकल नेम क्या है? तो पेनिसिटम ग्लूकम बाजरे का बॉटनिकल नेम है। बाजरे की फसल का कुल क्या है? तो बाजरे की फसल का कुल है ग्रेमिनी। बाजरे में गुणसूत्रों की संख्या कितनी पाई जाती है? चौदह गुणसूत्रों की संख्या पाई जाती है। बाजरे का उत्पत्ति स्थल क्या है? अफ्रीका देश। बाजरे का बीज क्या कहलाता है? केरियोप्सिस बाजरे का बीज कहलाता है। अब बात करते हैं बाजरे के उत्पादन के बारे में। तो विश्व की बात करें तो विश्व में तो उत्पादन में प्रथम स्थान भारत का है। भारत की बात करें तो भारत में प्रथम स्थान राजस्थान का है। और राजस्थान में बात करें तो राजस्थान में क्षेत्रफल की दृष्टि से बात करें तो क्षेत्रफल की दृष्टि से प्रथम स्थान किसका है? अलवर जिले का है। और यदि उत्पादन की बात करें तो उत्पादन की दृष्टि से प्रथम स्थान जयपुर जिले का माना गया है। अब बात करते हैं बाजरा विकास केंद्र। बाजरा विकास केंद्र कहाँ पर स्थित है? मंडोर, जोधपुर। ये क्वेश्चन बहुत एग्जाम में रिपीट, सॉरी हर एग्जाम में लगभग लगभग रिपीट हो चुका है जोधपुर।
बाजरा विकास केंद्र कहाँ पर स्थित है? मंडोर जोधपुर, मंडोर जोधपुर। अब बात करते हैं जलमांग के बारे में। तो जो बाजरे की जलमांग होती है वो होती है 250 से 300 mm बाजरे की जलमांग होती है। यदि बात करते हैं तापमान के बारे में तो तापमान माना जाता है बाजरे की फसल के लिए 25 से 30 डिग्री सेंटीग्रेड उपयुक्त तापमान माना गया है बाजरे की फसल के लिए। अब बात करते हैं तत्वों के बारे में। तो बाजरे की फसल में वसा की बात करें तो पाँच प्रतिशत वसा पाई जाती है। प्रोटीन की बात करें तो प्रोटीन पाई जाती है ग्यारह प्रतिशत। कार्बोहाइड्रेट की बात करें तो बाजरे की फसल में जो कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है वो सड़सठ प्रतिशत। फास्फोरस की मात्रा पाई जाती है वो पाई जाती है अस्सी प्रतिशत। तो बाजरे की फसल में वसा कितनी प्रतिशत पाई जाती है? पाँच प्रतिशत वसा पाई जाती है। प्रोटीन की मात्रा ग्यारह प्रतिशत पाई जाती है और कार्बोहाइड्रेट सड़सठ प्रतिशत पाया जाता है और फास्फोरस अस्सी प्रतिशत पाया जाता है। अब बात करते हैं बीज दर की। बीज दर की तो यदि सीधी बुआई की जा रही है बाजरे की तो सीधी बुआई हेतु चार से पाँच के जी पर हेक्टेयर के हिसाब से बीज दर रखी जाती है। और यदि नर्सरी तैयार करके रोपाई की जाती है तो दो के जी प्रति हेक्टेयर के हिसाब से बीज दर रखी जाती है। और पौधों की संख्या की बात करें तो बाजरे के एक हेक्टेयर में पौधों की संख्या लगती है एक लाख छियासठ हजार प्रति हेक्टेयर के हिसाब से पौधों की संख्या लगती है। तो सीधी बुआई है तो बीज दर चार से पाँच के जी रखी जाती है। और यदि बाजरे की रोपाई की जा रही है तो दो के जी प्रति हेक्टेयर के हिसाब से नर्सरी तैयार की जाती है बीज की। और यदि पौधों की संख्या की बात करें तो बाजरे के एक हेक्टेयर में खेती की जा रही है तो लगभग पौधों की संख्या होती है एक लाख छियासठ हजार पौधों की संख्या होती है। अब बात करते हैं उन्नत किस्मों के बारे में। तो उन्नत किस्में कौन कौन सी है? एक तो है पूसा मोती, जो कि बाजरे की जो मर्दोड रोड सॉरी मर्दोड रोग प्रतिरोधी है। मर्दोड रोग प्रतिरोधी यानी कंड रोग के प्रति प्रतिरोधी किस्म पूसा मोती किस्म मानी गई है। एच बी फर्स्ट की बात करें तो बाजरे की प्रथम हाइब्रिड किस्म है। प्रथम हाइब्रिड किस्म कौन सी है? एच बी फर्स्ट। इसके अलावा अन्य किस्मों की बात करें तो अन्य किस्म कौन कौन सी है बाजरे की? H H B, H H B, H H B सड़सठ, R H B, R H B तीस, डब्ल्यू सी सी पिचहत्तर, M H one seven nine, B J एक सौ चार, एच एस फर्स्ट, राज एक सौ इकहत्तर और पूसा सफ़ेद।
पूसा सफ़ेद बाजरे की उन्नत किस्में मानी गई है। अब बात करते हैं खरपतवार के बारे में। इसके बारे में, खरपतवार के बारे में। तो खरपतवार के बारे में बाजरे का अर्ध अर्ध जड़ परजीवी खरपतवार कौन सा है? अर्ध जड़ परजीवी खरपतवार कौन सा है? रूखड़ी बाजरे का अर्ध परजीवी खरपतवार है, जिसके नियंत्रण हेतु टू फोर डी का 500 ग्राम प्रति हेक्टेयर के हिसाब से स्प्रे किया जाता है। अब बात करते हैं रोग के बारे में। बाजरे के रोग बहुत इंपॉर्टेंट है। तो बाजरे का जो हरित बाली रोग होता है, हरित बाली रोग में क्या होता है, बीज बालियों में रूपांतरित हो जाता है, इसलिए इसको बाजरे का जोगिया रोग भी कहा जाता है। यह कवक जनित रोग है। कवक की बात करें तो कवक कौन सा है? कवक है स्क्लेरो स्क्लेरोस्पोरा ग्रेमिनिकोला, ग्रेमिनी कोरा विकार कवक जनित विकार माना गया है। अब बात करते हैं अगले की, तो अगला रोग है वो है अर्गट। अर्गट रोग बाजरे का प्रमुख रोग है, ये भी कवक जनित रोग माना गया है। इसके लिए इस अर्गट रोग के कारण दाने चिपचिपे हो जाते हैं, यानी दानों के ऊपर चिपचिपा पदार्थ जम जाता है जो सूखने पर कठोर दाने बन जाते हैं। अब नियंत्रण की बात करें तो दोनों नियंत्रण की बात करें तो अर्गट रोग में देरी से बुआई ना करें, तीन से चार साल का फसल चक्कर अपनाना चाहिए। और जो केप्टान और थायराम होता है, पहले तो हरित बाली रोग के हरित बाली रोग के नियंत्रण की बात करें तो हरित बाली रोग के नियंत्रण हेतु हरित बाली रोग के नियंत्रण हेतु किसका स्प्रे करना चाहिए? मेनकोजेब का, मेनकोजेब का स्प्रे करना चाहिए हरित बाली रोग के विकार नियंत्रण हेतु। और अर्गट रोग की बात करें, अर्गट रोग के नियंत्रण हेतु केप्टान या थायराम, थायराम का स्प्रे करना चाहिए। अब बात करते हैं बाजरे बाजरे का जो कंड रोग है, कंड रोग के बारे में बात करें तो इसे काग्या रोग भी कहा जाता है। इस इस रोग के कारण जो दाने होते हैं वो काले चूर्ण के भरे हुए होते हैं, दानों में काला चूर्ण भरा होता है। तो यह मर्दोड़ रोग माना गया है बाजरे का। प्रतिरोधी किस्म की बात करें तो पूसा मोती प्रतिरोधी किस्म मानी गई है। नियंत्रण हेतु वीटावैक्स का स्प्रे किया, वीटावैक्स का स्प्रे किया जाता है। अब बात करते हैं उत्पादन की, तो उत्पादन असिंचित क्षेत्रों से, असिंचित क्षेत्रों से पाँच से सात क्विंटल प्रति हेक्टेयर, जबकि सिंचित क्षेत्रों से इसकी उपज प्राप्त होती है वो होती है अट्ठारह से बीस क्विंटल पर हेक्टेयर के हिसाब से उपज प्राप्त होती है। बाजरे के कीट की बात करें तो बाजरे का प्रमुख कीट माना गया है, वो माना गया है दीमक और सफ़ेद लट बाजरे के प्रमुख प्रमुख कीट माने गए हैं। इनके नियंत्रण हेतु क्लोरोपाइरीफॉस या क्यूनालफॉस का स्प्रे किया जाता है। दीमक नियंत्रण हेतु तो क्लोरोपाइरीफॉस का स्प्रे किया जाता है। क्लोरो क्लोरोपाइरीफॉस छिड़काव किया जाता है। और यदि सफ़ेद लट की बात करें तो सफ़ेद लट के नियंत्रण हेतु क्या किया जाता है? क्लोरोथियोन थियोनिडीन का यानी कि फोरेट दस प्रतिशत, फोर जो फोरेट दस प्रतिशत, फोरेट दस प्रतिशत का पंद्रह किलो के जी के बुआई के पूर्व प्रयोग किया जाता है। पंद्रह किलोग्राम प्रति हेक्टेयर के हिसाब से बुआई से पूर्व बाजरे के खेत में डाला जाता है लट के नियंत्रण हेतु। तो आज की क्लास थी वो थी बाजरे से संबंधित। आज की क्लास थी बाजरे के बारे में। तो बाजरे से संबंधित जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते थे और उन क्वेश्चनों के संबंधित जो इर्द गिर्द क्वेश्चन बनते थे उन्हीं के बारे में डिस्कशन किया गया है। यदि आज ही क्लास आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ऐसे ही वीडियो अगर आप रोज़ाना चाह देखना चाहते हो या रोज़ाना आप ऐसे ही क्लास देखना चाहते हो तो हमारे चैनल को जो UPSTUDY का चैनल है उसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जैसे ही कोई नया नोटिफिकेशन आता है वो आपके पास पहुंच जाए। तो आज की क्लास में बस इतना ही। अगली क्लास में हम बात करने वाले हैं ज्वार की खेती के बारे में। तो ज्वार से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताते हैं, जैसे कि ज्वार का बॉटनिकल नेम क्या है। ज्वार का बॉटनिकल नेम है सोरगम बाइकोलर। बाज ज्वार का बॉटनिकल नेम सोरगम बाइकोलर है और ज्वार में टू वन बराबर गुणसूत्र संख्या पाई जाती है बीस। और भी कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, उनके बारे में हम अगले क्लास में डिस्कशन करने वाले हैं। आज की क्लास में बस इतना ही। Thank you.